अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज हम लोग psychology कोर्स को स्टार्ट करेंगे और उसमें सबसे पहले Piaget theory के बारे में देख लेते हैं कि वो क्या है। तो सबसे पहले इसके इंट्रोडक्शन को देख लेते हैं। Piaget जो था उसने एक थ्योरी प्रेजेंट की थी जो कि cognitive learning theory कहलाती है। बेसिकली ये चाइल्ड की जो cognitive development होती है, उसकी जो मेंटल development या कह लें कि इंटेलेक्चुअल development होती है, उसके बारे में डिस्कस करती है, उसके बारे में बताती है कि विद the age या with the passage of time किस तरह से cognitive development या मेंटल development चाइल्ड की होती है। Piaget बॉर्न हुआ था स्विट्ज़रलैंड में लेट एटीन हंड्रेड्स में। वो बहुत ही ज़्यादा brilliant स्टूडेंट था और उसने 11 इयर्स की एज में अपना एक साइंटिफिक रिसर्च पेपर जो है वो पब्लिश कर लिया था। इसने, अ, माइंड development, चाइल्ड की जो cognitive development है उसकी बेसिकली चार स्टेजेस बताई हैं कि चार मेजर स्टेजेस होती हैं, उन चार स्टेजेस में ही चाइल्ड की मेंटल development हो रही होती है। ये चार स्टेजेस जो हैं उनके नेम्स हैं sensorimotor stage, pre operational stage, concrete operational stage, formal operational stage. इनके साथ ही इनकी, अ, एजेस बताई गई हैं कि किस एज तक कौन सी स्टेज रहती है और फिर नेक्स्ट स्टेज कब स्टार्ट होती है और फिर कौन सी स्टेज कब एंड होती है। तो सबसे पहले हम लोग sensorimotor stage को देख लेते हैं। Sensorimotor stage जो है वो बर्थ से लेके टू इयर्स तक के बच्चे की जो एज होती है वो तब की होती है। जैसे कि सेंसरी मोटर वर्ड से ही पता चल रहा है कि सेंस, सेंसेस को और मोटर मीन्स हमारी जो मस्कुलर एक्टिविटीज़ होती हैं उसके बारे में। तो ये ऐसी स्टेज थी जिसमें चाइल्ड जो है वो सेंसेस के ज़रिए चीज़ों को समझने की या पहचानने की कोशिश करने लग जाता है और कुछ ना कुछ मोटर एक्टिविटी उसके रिस्पॉन्स में करता है और वो इस चीज़ को रियलाइज़ करता है कि जो उसके एक्शंस होंगे, जो उसकी मोटर एक्टिविटीज़ होंगी, वो दूसरी चीज़ पर किस तरह से असरअंदाज होंगी और वो वर्ल्ड के लिए क्या चेंजेस ला सकती हैं या क्या चेंजिंग्स हो सकती हैं। इसमें एक वर्ड दिया गया है लास्ट पे, object permanence. That means कि बच्चे के सामने अगर आप कोई चीज़ रखोगे ना तो वो उस चीज़ को वहाँ से रिमूव करने के बाद उसको लगेगा कि वो चीज़ वहाँ पर थी ही नहीं। Means out of sight out of mind वाला काम होता है इस स्टेज पे। नेक्स्ट स्टेज है Preoperational Stage. मींस अभी Operational Stage नहीं आया, उससे पहले वाला लेवल है जब बच्चा Operational Stage की तरफ अभी मूव कर रहा होता है। ये एज स्टार्ट होती है sensorimotor stage के बाद और सेंसरी मोटर क्योंकि दो साल तक के बच्चों के लिए थी, उसके बाद दो से लेके सात साल तक के बच्चों के लिए Preoperational Stage होती है। Preoperational Stage में अब उसमें तो वो सेंसेस के ज़रिए समझने लग जाता है चीज़ों को या कुछ ना कुछ अपने अकॉर्डिंग मतलब देने लग जाता है। टू से सेवन ईयर्स की जो स्टेज होती है, जो Preoperational Stage है, उस एज में वो चीज़ों को कुछ ना कुछ नाम देने लग जाता है, कोई ना कोई वो सिंबल्स रखने लग जाता है। सपोज़ अगर वो पानी पीना चाहता है तो वो ग्लास को टच कर देगा, तो वो ये एक सिंबल होगा कि उसको पानी पीना है। मीन्स वो चीज़ों को सिंबलाइज करने लग जाएगा। इस स्टेज में जो बच्चा होता है वो ईगोसेंट्रिक होता है। मीन्स उसको लगता है कि जो उसको फील हो रहा है वही बाकी सबको भी वैसा ही फील हो रहा है, बाकी सब भी उस तरह ही सोचते हैं। सपोज़ अगर किसी बच्चे ने एक डॉग को देखा है और वो उसको देख के डर गया है, तो उसको ये लगता है कि वर्ल्ड में जितने भी लोग हैं वो डॉग को देख के डरते ही होंगे। मीन्स वो अपने पर्सपेक्टिव के अकॉर्डिंग ही वर्ल्ड को देखने लग जाता है और उसको लगता है कि जैसा मुझे फील हो रहा है वैसे ही सब लोगों को फील हो रहा है। Preoperational Stage में कुछ ना कुछ language development भी चाइल्ड की होने लग जाती है। बेसिकली 200 टू 300 वर्ड्स जो हैं वो सीख जाता है। नेक्स्ट हम थर्ड स्टेज की तरफ मूव करते हैं, that is concrete operational stage. अब इससे पहले हमने देखा था कि प्री ऑपरेशनल, अभी Operational Stage की तरफ मूव नहीं किया था। मीन्स चाइल्ड को अभी उन एक्टिविटीज़ के बारे में पता ही नहीं चल रहा कि वो उनको मोटर एक्टिविटीज़ के थ्रू किस तरीके से कर सकता है। यहाँ पर वो अपनी senses के थ्रू भी और अपने थिंकिंग लेवल के अकॉर्डिंग वो चीज़ों को कंक्रीट तरीके से समझने लग जाता है। मीन्स मटीरियलिस्टिक जो चीज़ें होती हैं वो उसको समझ में आने लग जाती हैं। जैसे कि जो Preoperational Stage होता है उसमें अभी बच्चा लॉ ऑफ conservation को समझ नहीं रहा होता। सपोज इसकी अगर एग्जांपल दूं तो वो ये है कि अगर एक बॉटल थी और उसके अंदर कुछ चीज़ें थी, कुछ मार्बल्स थे और उसने वो बाहर गिरा दिए। अब उसको बाहर निकालना तो आ गया था प्री ऑपरेशनल में, लेकिन उसको वापस उस चीज़ में डालना नहीं आया था बॉटल में। कंक्रीट Operational Stage में ये लॉ ऑफ conservation जो है वो समझ जाता है और जैसे ही वो निकालता है उस तरीके से वो रखना भी जानता है। इस स्टेज पे वो ये भी समझने लग जाता है कि कौन सी चीज़ लेस है, कौन सी उससे ग्रेटर है। मीन्स वो कंपैरिजन्स करना, ट्रांजिटिविटी करना सीख जाता है, उसको समझ में आने लग जाती है। इसके अलावा सीरियल वाइज चीज़ों को अंडरस्टैंड करना भी उसको आने लग जाता है। एट the last है हमारे पास Formal Operational Stage. ये सबसे हाईएस्ट स्टेज है और ये 12 से लेके ऑनवर्ड जो भी एज, जितनी भी एज होती है लोगों की, वो वहाँ तक चलेगी और ये स्टार्ट 12 से होती है। इस स्टेज में जो स्टूडेंट होता है या जो चाइल्ड होता है वो abstract thinking करने लग जाता है। मीन्स उसके सामने जो चीज़ें पड़ी हैं वो उनको तो देख के समझ रहा है, लेकिन वो उसके बारे में सोचेगा बियॉन्ड उस थिंकिंग के जो उसको नज़र आ रहा है। मीन्स वो abstract thinking करना स्टार्ट हो जाएगा। वो बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल इश्यूज़ पे वो abstract thinking कर सकता है, फिलोसॉफिकल कर सकता है, एथिकली कर सकता है, सोशल इश्यूज़ पे वो abstract thinking करके देख सकता है। उसको चीज़ें समझ में आने लग जाती हैं और वो उनके सॉल्यूशंस भी ढूंढ सकता है।
सो ये थी हमारी चार stages cognitive development की चाइल्ड में। I hope आपको बेसिक कॉन्सेप्ट इसका क्लियर हो गया होगा। Thank you for watching the video.